अब यहाँ ते हमारा दुकान चला जाएंगा तो हम कमाएंगे क्या, क्या खाएंगे? अगर हमारे सब की रोजी रोटी चली गई तो हम एरे ीडे उलप्मिंट नहीं होने देंगे जो भी इससे सम्मंधित नेता हैं या समाज सेवक हैं सबसे हम सब की तरब से हाँ जोड़ की बिनती है हमारे साथ नयाय करो नहीं तो हम इधर ही बैठ के आत्मदाय करेंगे नवींबई में बड़े पैमाने पर री डिवलप्मेंट चल ला है हलाकि उसमें जिस तरह की धादली हो रहे हैं उसे तमाम जो रहिवासी है वो पीडित हो रहे है वासी के एक सोसाइटी है कैलास शिखर उसमें भी कुछ लोग इस तरह से पीडित हुए हैं कि उनकी दुकाने थी लेकिन अब उन्हें नहीं दी जा रही है ऐसी तकरीबर 35 दुकानों का मामला सामने आया है जिसे लेकर सवाल उठ रहे हैं हलाकि बिल्डर, विकासक और जो उसके प्रमोटर हैं वो कोई सुनवाई करने के लिए तयार नहीं है हमें से कुछ ऐसे पीडित रहिवासी हमारे साथ इस वक मौझूद हैं जिनकी दुकाने हैं क्या मामला है आपका जिसको लेकर आप आवाज उठा रहे हैं हम 20 से 25 साल से यां बिजनस कर रहे हैं अब हम कहां जावे हमारा भी कुछ नियायक किया जाए हमें कुछ सुविदा दिया जाए हमें दुकान मिला जाए कुछ ने कुछ जो भी गोवर्मेंट का टैक्स है हम सब कमर्सल बरते हैं सोसाइटी कमर्सल है प्रॉपर्टी टैक्स कमर्सल है सिटको का जो भी टैक्स या इलेक्रिक सिटी का जो भी टैक्स है हम सब commercial दे रहे हैं, तो हमें भी हमारा नियाय दिया जाए, और हमें दुकान मिलने की आमती दिया जाए, और हम लोग अभी जावे का, और रही बाद भाड़े वाली, रूम वाले को 9,000 बाड़ा दिया जाए, अब 9,000 बाड़े में हमारे को दुकान मिलने वाली नहीं है, जब आप बिल्डर के पास जा रहे हैं, तो क्या जबाब आपको मिल है, कि आपके दुकानों के बदले क्या कोई दुकान मिलने वाली है, अभी सामने से एगेंस में नहीं बोल रहे हैं, हाँ बोल रहे हैं, मगर यह नहीं बोल रहे हम लिकित में देगे, हम देगे, हम कोशि चल रहा है कोई क्लियर जबाब बिल्डर के तरफ से नहीं मिल ला है दूसरे एक दुकानदार है उनसे हम पूछने की कुछिस करते हैं कौन नहीं सुनवाई कर रहा है यह हमारा बेटा एक तो मन बुद्धी है कृष्णा जयरॉक्स का काम करता है पिसरी 25 साल से और उसका और क तो 75 साल का आदमी हूँ हमारा तो लाइफ का और कुछ सर्टन नहीं है तो बेटे के लिए हम चाहते हैं कि कम से कम हमारे बाद में वो खुशाल जी सके मतलब आपका बच्चा खुशाल जी सके इसलिए आप अपनी दुकान के बदले में दुकान चाहते हैं क्या कहेंगा मडम क्या दिक्कत है जब आपका हक है तो हो मिल क्यो नहीं रहा कि कौन है जो दुकान को बदले आपको दुकान नहीं दे रहा है री डेवलप्मेंट की पॉलीसी ओन पेपर आ गई है कहा जाता है साड़े चार स्वेर फिट चार सो पच्छा सो पच्छा स्वेर्ट का रूम मिलेगा ओन पेपर 29.9 कुछ दिया जा रहा है मतलब 313 का रूम दिया जा इन सब इशु को हम रेज भी ने करें जो भी आप में भी बोलेगे कि हमें इन्होंने कमिटमेंट दिया है दुकारों के बदले दुकाने देंगे अन्वीच ग्रांड विल क्लेम जब पेपर पेपर कुछ देहीं नहीं रहे हो प्लस सोसाइटी का प्लॉट है 15,000 स्वेर मिटर का उसको 11,000 स्वेर मिटर ही दिखाया जा रहा ह मतलब ये रबोट एक-एक करका प्लॉट पूरे रिकॉर्ड से ही गायब किया जा रहा है जब आपको 15,000 स्वेर मिटर का प्लॉट मिल रहा है उसमें अराम से दुकाने भी सेटल हो सकती है और ये पूरे रेवासी एंटार बिलिंग जी प्लस टू की है जितना एपेसाय मिल कि हमसे इलेक्शन वोट मांग रहे हैं आज हम अपने हक के लिए आपको हाट जोड रहे हो तो आप रूला रहे हैं फिर से वही वक्त आएगा आप चाहाट जोड़ोगे हम नहीं सुनेंगे अगर हमारे सब की रोजी रोटी चली गई तो हमें रीड डेवलप्मेंट नहीं ह क्योंकि रीड डेवलप्मेंट के अगेंस नहीं हम हम बोल रहे हैं बांदो दूआ हम खुदी प्रपोजल पर प्रपोजल ऐसा नहीं होना चाहिए किसी पर अन्याय हो कि आप अपना फायदा को आपका कहना है कि आपका राइट है क्योंकि आप लंबे समय से आ रहा रही है अपने उसके लिए क्मर्शियल टेक्स बरा है पानि बिजली का कनेक्शन क्मर्शियल है इसके लिए इसके लिए आपको अपका को दुकान मिले क्या कौन नहीं सुन रहा है यह जो आपकी डिमांड है और क्यों नहीं सुनी जा रहे हमारा प्रेम लांडी से आज 35 साल हो गए उसी में हमारा रोजी रोटी चल रही है अभी ऐसा दुकान नहीं बोले रूम मिलेगा तुमको दुकान नहीं मिलेगा तो हम एक्चुली लीगल मामला ये क्या है किस बात को लेकर ये बिल्डर और जो विकासक हैं वो मना कर रहे हैं कि आपको दुकान नहीं मिलेगा देखे सर पिछले कई वरसों से हमारा सिवसक्ति फोटो स्टूडियो है और हमको बहुत खुसी हुई जब ये प्रोजेक्ट आया कि अरिहंद बिल्डर बना रहा है बहुत अच्छा बिल्डर होगा और अच्छा बनाएगा और हमारे सिरी किसोर पाटकर साब जी जो सोसाइटी के सेकेटरी हैं तो हम लोग बहुत खुस हो गए कि हमारे नगर सेवा कि जब इसको प्रोट कर रहे हैं तो ये काम बहुत प्रशासन हमसे मांगता है यहां तक कि साइटी में भी हमसे लिया जा रहा है हम दोनों भाई का एक ही सहारा है यही एक छोटी सी दुकान है साब इमानदारी का काम है हमने कोसिस की बहुत कि साब मैं जब मीटी हुई अन्रिकॉर्ड है मेरी बात मैंने कहा कि दुकानदारों को आप इस तरह से डिनाय नहीं कर सकते आप हमारा रस्ता निकालिए उन्होंने बोला तुम मैं 700 आदमी का देखूं कि आपका देखूं मैंने कहा उनका भी देखिए हमारा भी देखिए हम यह दुकाने उनकी ही सेवा जो भी इस से संबन्धित नेता है या समाज सेवक हैं सबसे हम सब की तरफ से हाँ जोड़की बिनती है हमारे साथ नया करो नहीं तो हम इधर ही बैटके आत्मे दाय करेंगे आप भी यहां के दुकानदार है क्या सुनवाइब रही है यहां पर ऐसा कुछ अभी फिलहाल तो आया नहीं है और जैसा कि हमारे भाइब ने बोला है हम बिल्कुल उनके साथ में है और हम यहां पर काफि काफी लंबे समय से बिद्निस करते हैं अब यहां से हमारा दुकान चला जायेगा तो हम कमाएंगे क्या खाएंगे यहां से निकल जाएंगे दूसरे तरफ ना हमारा किशोर पाटकर वो ही कॉर्परेटर है इस एरिया के उनको हम अपने देवता मानते क्योंकि हमने तो उनको रिप्रेजेंट्यू चुनके दिया है हम उनके भरों से भाग रहे हैं उनकी साथ हमने पूरे सारे 35 लोगों के असपास बहुत सारे मेंबर में मिटिंग की उस टेम हम हमें कमेट्मेंट दी गए कि आपको दो दिन में एग्रिमेंट बनाके रेकॉर्ड पे दिये जाएगे और इसमें आपका जो भी डिमांड एड किया जगा उसमें डिमांड था सर 29 नहीं चारसो पचा स्क्वेर फिट का जो भी आप देंगे एरिया हमें पुरा देना चाहिए अन पेपर प्लस शॉप के बदले शॉप का वो पूरा कमिट्मेंट दे रहे थे थोड़ा सा जी आर उनीस विगत पर भी हम आपको अंडर्टेकिंग कर देंगे कि शॉप के बदले पर हम किसी बिल्डर को रिडवलप्मेंट दे रहे तो इस रिडवलप्मेंट के हिसाब से हमें राइट है कि हमें क्या चाहिए क्या नहीं मांग सके ठीक है ठीक है ठीक है दुकान के बदले दुकान चाहिए एक चीज आखरी चीज आप से पूछना चाहेंगे आप बताईए जो प्रमोटर हैं इसके किसोर पार्टकर जी उनसे का भी मुलाकात किये उनका क्या कहना था क्या फिर क्या वो चाहते हैं जो आप लोगों के खिलाब जा रहा है किंखुर करणी को हमने मिले थे मिलने के बाद वन्होंने आश्वसं दिया था कि मैं मेरी कोशिश करूंगा आप मुझे लेटर दीजिए कोशिश करूंगा फिर हां ना हां ना 2 मेन हो गया सर हमें अभी तक कोई agreement ने मिला नहां में को डॉकुमेंट मिला ना हमको आस्वसं मिल कि वो एक बड़ा हमारे सामने फूट डालने का एक सूख करते हैं कि हम अगर तुमको दुकान देते हैं तो सब लोग बोलेंगे कि हमको भी दुकान दो तो मैं उनसे यह कहना चाहता हूं कि सर आप उनके रिकॉर्ड चेक कीजिए अपने रजिस्टर में कि आप कितने लोगों से कमर्सेल टेक्स ले रहे हैं जिनसे आप कमर्सेल टेक्स ले रहे हैं उनको ही तो दुकान देंगे ना जब और जो हम नगर पाली का क्या सारे जो लोग रहिवासी हैं वो कोई कमर्सेल टेक्स नहीं भर रहे हैं हम गिने चुने लोग ही भर रहे हैं और हमारे उसमें लिख लेकिन हमारी छोटी छोटी दुकानों को दुकान नहीं दे सकते हो अब ऐसे में अगर आपको न्याय नहीं मिलता है तो क्या स्टेटजी होगी आपकी क्या करेंगे अगर न्याय आपको नहीं मिलता नहीं मिलता है अगर न्याय नहीं मिलेंगा तो वैसे हमारे पस शौप नही इसका पूरा शीरे जो भी रिड ड्य ब्लप्मेंट में जा रहा है हमने पहले भी बुल आए कि हम उसके अगेंज में नहीं हैं तीने दो माले के बीडिंग को 31 माले का टावर बना सकते हैं तो हमें शोप क्यों नहीं दे सकते यह possible है हो सकता है तो हमारी यहीं रिक्वेस्ट है जो भी रेडियो लपमेंट में जो भी इतमें है मतलब जो हमारा अरियांद बिल्डर जो है उनते हम यही निवदन करेंगे के हमें तो एक शौप अलाओ कर दे एक शौप अलाओ कर दे क्या रणीती होगी अगर समझीए कि नियाय जल्दी नहीं मिलता है तो क्या कहेंगे अब सर देखिए हम चाहते हैं कि हमारा न्याय इसी लेबल पर हो जाए जिस लेबल पर हमारे अपने हैं प्रोमोटर सोसाइटी के लोग अपने हमारे बिल्डर भी हमारे नभी उम्माई के हैं लेकिन अगर वो हमारा नहीं सोचेंगे तो हमें जैसे आज हम आपके पास फर्याद ल कि अंधे किया काना चाहेंगे क्या करें घर यह दुकान चली जाती आपको नहीं मिलती है तो क्या तकलीफ होगी आपको यह दुकान हमको नहीं मिलेगे जो जान देनेंगे सब, इसके अलावारों हमारे पास क्या है, कहीं न जा सकते हैं, कहीं हमारे पास उतना नव आदमी का हमारा खर्चा, नव नव बच्चों का, तो इनको लेके कहां जाएंगे रहने के लिए क्या कहेंगे मेडम, अगर समझे नयाय के नहीं कारणों से देरी होती है, नहीं मिलता है, तो क्या रणनीती होगी आप? देखे, जहां तक मेरा तजर्वा और नौलेश है, इन लोगों को दुकाने मिलने चाहिए, और मुझे लगता है, किशर पाटकर साब और चाचर साब समझदार है, वो यहीं पे उनको उनको मसला सौल कर दे, बैठके तो बहुता चाहूँ, नहीं हुआ, तो बाकी तो रस्त करके पेड़ बर लेता, पूरा परिवार मरेगा तो सर बचाना तो पड़ेगा, जहां पर जो लीगल रस्ते हैं, जहां से हमें नहीं मिल सकता हर हो, जैसे मेरे भाई नहीं बता है, दर्वाजा कट-कटाना पड़ेगा, आप इम इवन हाथ में पेपर देख लिजे, नॉर् कर देख लिया है, तो जो चीज लिए वही हम मांग रहे, आपको कोई हम मौल तो नहीं मांग रहे, एक छोटी दुकाने उसके बदले में दुका नहीं मांग रहे, हर जो दर्वाजा तो नियाए देने वाला हम वहां जाएगे, आकिर में ये बोलनों सर, अगर हमके नियाए नहीं मिला, तो हमको आत्मात्या करना पड़ेगा सर, यह हम कई जाने का कोई सवाल ही नहीं सर, हम नियाए की कोशिश कर रहे हैं सब जगह, अगर एंड एंड लास्ट एंड फाइनल नहीं मिलेगा तो हमको आत्मात्या करना ही पड़ेगा सर, हम 35 सालों से कर रहे हम कहां जा ना हम भाड़ा भरने योग हैं हमारे साथ अच्छानक यह रीडवलप्मेंट लाद दिया गया है ठीक है सब के भलाई के जनता के लिए हो रहा है तो वह हो जाए लेकिन हमारी हाँ जो रूटी पेट पालन कर रहे हैं हमारे साथ अन्या एन्या नहों मैं हाँ जोड के सबसे ब पूकांदार यहां हैं यह तकरीबन 30 से 35 सालों से लगातार अपनी जीवी का इसी माध्यम से चलाते हुए आ रहे हैं लेकिन अब जब इस पूरे सोसाइटी का कैला सिकर सोसाइटी का विकास हो रहा है तब इनके अधिकारों और हकों को छीना जा रहा है ऐसे में इनके पास साखरी उम्मीद बची है कि बिल्डर विकासक और इसको प्रमोटर है के सोर पाटकर निश्चित तोर पर इनकी पीडा की ओर ध्यान देंगे और इन्हें नया देने की कोशिस भी करेंगे कैमरामन रभी चंद के साथ मैं सुधीर सर्मा टीबी वन इंडिया नवीम भई